प्रेग्नेंट है और अपनी स्किन की केयर करना चाहते हैं तो ये वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखें। Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूँ Sanj और आज मैं आपके साथ अपनी pregnancy morning skin care routine आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले तो मैं अपनी जो pregnancy के इश्यूज़ हैं वो आपके साथ शेयर करूँगी, जो हैं dark spots, dark circles, dark neck, dry skin वगैरह वगैरह। बट प्लीज़ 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 अपनी स्किन को जेंटली हैंडल करें pregnancy में, क्योंकि ये सारे इश्यूज़ जो है वो आपकी डिलीवरी के बाद फेड अवे हो जाएंगे। Pregnancy में जो मेरा morning routine है वो बहुत ही बेसिक है। सबसे पहले है क्लेंजर। मैं hydrating cream to foam cleanser use करती हूँ सेरावे का। इससे जो मेरे स्किन के नेचुरल ऑयल्स हैं वो स्ट्रिप अवे नहीं होते और मेरी स्किन जो है ड्राई और केकी फील नहीं होती। I mean to से ड्राई और स्ट्रेची फील नहीं होती। अगर आप क्लेंजर यूज़ करते हैं और आपकी स्किन स्ट्रेची फील हो रही है, टाइट फील होती है, इसका मतलब ये है कि वो जो आपका क्लेंजर है आपके लिए टू हार्श है। तो सबसे पहले आप क्लेंजर चेंज करें, बाकी और कुछ चेंज ना करें और आपको डिफरेंस खुद ही दिखेगा। क्लेंजिंग करने के बाद डैम्प स्किन पर यानी कि गीली गीली स्किन पर मैं हाइलुरोनिक एसिड लगाती हूँ। हाइलुरोनिक एसिड जो है वो आपकी स्किन को पूरा दिन हाइड्रेट रखता है, लेकिन शर्त ये है कि अगर आपकी स्किन डैम्प हो तो ये ज़्यादा इफेक्टिव होता है, ड्राई स्किन पर इसे ना लगाएं। हाइलुरोनिक एसिड को अच्छे से एब्जॉर्ब होने दें डैम्प स्किन पर और उसके बाद आप टोनर स्प्रे लगाएं ताकि जो हाइलुरोनिक एसिड को मोर मॉइस्चर मिले आपकी स्किन पर वर्क करने के लिए। यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ लिज अर्ल का instant boost skin tonic. By the way, जो मैंने हाइलुरोनिक एसिड यूज़ किया था वो इनकी लिस्ट का था। अब थोड़ा सा अपनी स्किन को ड्राई होने दें। अब मैं यूज़ करूँगी विटामिन सी सीरम। आप कोई भी ब्रांड का विटामिन सी सीरम यूज़ कर सकते हैं। मैं यूज़ कर रही हूँ मेडिक एट का C tetra vitamin C serum. ये थोड़ा एक्सपेंसिव है और इसके ऑल्टरनेटिव्स हैं बूट्स का विटामिन सी सीरम या फिर इनकी लिस्ट और या फिर ऑर्डिनरी का विटामिन सी सीरम आप यूज़ कर सकते हैं। ये मेरा फेवरेट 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 सीरम है। क्यों? क्योंकि ये आपकी जो स्किन पर ग्लो लेकर आएगा, आपकी जो पिगमेंटेशन है उसे थोड़ा कम करेगा, सन से प्रोटेक्ट करेगा, तो ये मेरा मस्ट है। अब मेरी बारी है आई जेल या आई क्रीम की। नॉर्मली मैं काफ़ी सारी आई क्रीम्स ट्राई कर चुकी हूँ, जैसे कि सेरावे, ला रोश पोसे, विटामिन सी, बूट्स की ब्रांड जो मैं अभी लगाने लगी हूँ, मुराद, आम, बाकी कई, बट मुराद मेरी जो थी वो favourite vitamin C eye gel cream थी, क्योंकि 14 डेज़ के अंदर अंदर मेरे जो डार्क सर्कल्स हैं वो फेड अवे हो गए थे। क्योंकि मुराद क्रीम ख़त्म हो गई है इसलिए मैं विटामिन सी का सीरम जेल यूज़ कर रही हूँ ताकि मेरा जो आई एरिया है वो हाइड्रेटेड रहे। अब क्योंकि मैं प्रेग्नेंट हूँ, मुझे पता है कि मेरे डार्क सर्कल्स नहीं जाने वाले किसी क्रीम से, so I am keeping it very simple और वेरी चीप, सो that मुझे एक्सपेंसिव प्रोडक्ट्स पर जो है टाइम, ये टाइम और पैसे वेस्ट ना करने पड़े, इसलिए आप कोई भी क्रीम लगा सकते हैं। मेन पर्पस है आपको जो अपना आई एरिया है वो हाइड्रेटेड रखना है।
अब मैं लगा रही हूँ सेरावे का फेशियल क्रीम मॉइस्चराइज़र। ये S P F twenty five है। By the way S P F fifty भी आ चुका है, तो आप अगर एस पी एफ मॉइस्चराइज़र लेना चाहते हैं तो बेस्ट है एस पी एफ फिफ्टी ही लें। मैंने भी ऑर्डर कर दिया है, तो नेक्स्ट टाइम जब मैं यूज़ करूँगी तो एस पी एफ फिफ्टी ही यूज़ करूँगी। क्योंकि मैं घर पर रह रही हूँ इसलिए मैं ये मॉइस्चराइज़र ही लगाती हूँ। अगर मैं घर से बाहर निकलना है, जैसे कि हाफ एन आवर या ज़्यादा धूप में रहना है, तो मैं प्रॉपर सनस्क्रीन लगाती हूँ। यहाँ पर मैं यूज़ करूँगी ला रोश पोसे की S P F fifty sunscreen. आप देख रहे हैं मॉइस्चराइज़र मैं काफ़ी सारा लगाया है, क्योंकि जब आप मॉइस्चराइज़र एस पी एफ वाला लगाते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज़र लगाना पड़ता है ताकि जो एस पी एफ है वो इफ़ेक्टिव हो। पर अगर आपके पास एस पी एफ मॉइस्चराइज़र नहीं है तो ये ला रोश पोसे की जो सनस्क्रीन है S P F fifty, this is the best one. It doesn't leave a white cast, कोई वाइट कास्ट नहीं आपकी स्किन पर छोड़ेगी। बहुत थिन होती है, इसलिए मैं स्टेप बाय स्टेप लेकर पार्ट्स में लगाती हूँ ताकि मेरी पूरी स्किन पूरे ऑल ओवर फेस में अच्छे से अप्लाई हो और इफेक्टिव हो। अब बारी है लिप बाम या फिर लिप ग्लॉस लगाने की। तो मैं यूज़ कर रही हूँ फेस थ्योरी का लिप बाम, जो कि बायो एक्टिव है और बीस वैक्स से बना है। आप देख सकते हैं कितना सिंपल और बेसिक skincare routine है मेरे pregnancy का। और बिल्कुल भी पैनिक ना करें अगर आपके इश्यूज़ pregnancy में स्टार्ट हुए हैं, क्योंकि at the end of the pregnancy ये सारे फेड अवे हो जाएंगे। आप देख सकते हैं मेरे को काफ़ी, मुझे काफ़ी डार्क सर्कल्स भी हुए हैं, बट नॉट टू वरी, ये धीरे धीरे खुद ही फेड अवे हो जाएंगे। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आए। मुझे फॉलो ज़रूर करें। Bye bye.